हाय, अब तक आपने कुछ सिंपल से प्रोग्राम्स देखे हैं कि हम उन्हें किस तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि कैसे हम कुछ अलग-अलग बिल्ट इन लाइब्रेरीज को पाइथन में इंपोर्ट कर सकते हैं। लाइब्रेरीज मतलब कुछ स्पेशल फंक्शंस करने वाले प्रोग्राम होते हैं जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जब आप स्टार्ट करते हो, ऑन करते हो, तो बाय डिफॉल्ट लोड नहीं होते हैं। इंस्टेड आपको जब भी उन्हें यूज़ करना होता है तो आप उनको अपने प्रोग्राम में इंक्लूड करते हैं या फिर कहिए इंपोर्ट करते हैं। ये लाइब्रेरीज बहुत अलग-अलग किस्म की होती है और इन्हीं लाइब्रेरीज की वजह से हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बहुत ही रिच बनती है, जिससे कि आप कई सारे अलग-अलग टास्क कर पाओ आसानी से और बड़े ही आराम से। अब ये लाइब्रेरीज कौन-कौन से होते हैं, उनके क्या-क्या टाइप्स है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में बाद में देखेंगे। पहले हमें देखना है कि बस इन लाइब्रेरीज को यूज़ कैसे कर सकते हैं by making use of the import keyword. सबसे पहले हम कुछ टाइम डिले देने के लिए ट्रायल करते हैं, मतलब कि दो लाइन प्रिंट करने के बीच में अगर मुझे एक सेकंड का या दो सेकंड का गैप देना है या डिले देना है तो वो कैसे कर सकते हैं ये। और दूसरी एक लाइब्रेरी हम देखेंगे जिससे कि हम कंप्यूटर से एक रैंडम नंबर कैसे जनरेट करा सकते हैं। इन दोनों लाइब्रेरीज को देखने के बाद हम कुछ एक छोटा सा प्रोजेक्ट ट्राई करेंगे और फिर अलग-अलग लाइब्रेरीज जितने भी होते हैं, क्या-क्या टाइप के होते हैं, उनके बारे में हम थोड़ा सा स्टडी करेंगे। चलिए शुरू करते हैं by checking how to import this libraries in our Python program. तो चलिए देखते हैं कैसे यूज करते हैं इंपोर्ट कीवर्ड और कुछ सिंपल से प्रोग्राम्स करके देखते हैं। तो मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ अभी पावर पॉइंट को, और ये है हमारा गूगल कोलैब। जैसे कि मैं कहा, अब मुझे क्या चाहिए, मुझे एक लाइब्रेरी को यूज़ करना है जिससे कि मैं कोई भी एक डिले इंट्रोड्यूस कर सकूं। ले लीजिए, मान लीजिए मेरे दो print statements, print hello world and then ले लेते हैं, चलिए print this is a trial code which should print print after one second of delay. अब मुझे क्या करना है, मुझे इन दोनों के बीच में एक टाइम डिले इंट्रोड्यूस करना है। उसके लिए हम एक लाइब्रेरी यूज करते हैं जिसका नाम है इंपोर्ट टाइम। चलिए देखते हैं टाइम कैसे काम करती है। इंपोर्ट टाइम, अब जहां भी प्रोग्राम में आपको चाहिए कि आपको डिले इंट्रोड्यूस करना है, कोई किसी किस्म का आपको पॉज या वेट देना है, तो आपको सिर्फ लिख देना है टाइम, जो कि लाइब्रेरी का नाम है, डॉट स्लिप। ये बहुत ही कॉमन फॉर्मेट है, ये सिर्फ टाइम लाइब्रेरी के बारे में ही नहीं, आप कोई भी लाइब्रेरी पाइथन में यूज करोगे तो उस लाइब्रेरी का नाम डॉट देके उसके मेंबर फंक्शन को आपको कॉल करना है। अब इस मेंबर फंक्शन को हम एक और तरीके से देख सकते हैं, मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। चलिए लेते हैं एक सेकंड का टाइम डॉट स्लिप।
यहाँ पे जो भी आप वैल्यू दोगे उतने सेकंड का डिले जनरेट होगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि एक से कम सेकंड आप नहीं ले सकते, आप ले सकते हो। इन दैट केस 0.5, 0.1 आपको जो चाहिए वो डिले वैल्यू आप डाल सकते हो। फिलहाल के लिए देखते हैं एक सेकंड के डिले के साथ। चलिए इस कोड को रन करते हैं। हेलो वर्ल्ड और दिस इज ट्रायल पहले प्रिंट होगा और ये एक सेकंड के बाद। फिर से देखते हैं, डिले अच्छे से ऑब्जर्व करने के लिए लेट्स मेक इट 3 सेकंड। ये पहले दो लाइन आगे और फिर ये लाइन। चलिए काउंट करते हैं, 1 2 3। सो इस तरह से जहां कहीं पे भी आप टाइम डॉट स्लीप इंट्रोड्यूस करोगे वहां पे प्रोग्राम स्लीप मोड में चला जाएगा, मतलब कि प्रोग्राम कुछ देर के लिए वहां पे रुक जाएगा। अब जरूरी नहीं है इसको यहीं पे लिखो आप, अगर हम चाहें तो हेलो वर्ल्ड के बाद भी 3 सेकंड का डिले ले सकते हैं। तो पहले आएगा हेलो वर्ल्ड, फिर 3 सेकंड के बाद ये वाली, फिर 3 सेकंड के बाद अगली line. So this is how आप टाइम डॉट स्लीप यूज कर सकते हो। इसके अलावा मैंने एक और लाइब्रेरी के बारे में बोला था, वो था रैंडम। चलिए देखते हैं रैंडम क्या है। इम्पोर्ट रैंडम, ठीक है। अभी मैं बस ये पहली दो लाइन रखता हूं। अब रैंडम लाइब्रेरी से आप क्या कर सकते हो, आप कंप्यूटर से कोई भी रैंडम नंबर रीड करने की कोशिश कर सकते हो या कंप्यूटर को कह सकते हो कि कोई भी एक रैंडम नंबर बताओ। अब इसका यूज कहाँ है, इसका पर्पस क्या है? आपको पता होगा हम कन्वर्सेशन में कई बार एक दूसरे को कहते हैं कि यार कोई भी एक रैंडम नंबर बताओ या 1 से 10 के बीच में की कोई वैल्यू मुझे बताओ। तब हमारा पर्पस कुछ खेलने की तरह होता है, बट कंप्यूटर में रैंडम नंबर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। कई जगह पे आपको रैंडम नंबर जनरेट करने की ज़रूरत पड़ सकती है, उसका एग्जाम्पल भी मैं आपको दे दूंगा। अभी के लिए सिर्फ देखते हैं कि रैंडम नंबर कैसे कंप्यूटर से हम ले सकते हैं with the help of this random library. चलिए देखते हैं रैंडम नंबर कैसे लिया जाए। तो टाइम डॉट स्लिप देख लिया हमने। अब एक वेरिएबल ले लेते हैं ए, और इसमें मुझे चाहिए रैंडम इंटीजर। तो मैं फिर से दे देता हूं रैंडम डॉट, सो लाइब्रेरी का नाम डॉट रैंड इंट। ये एक फंक्शन का नाम है, मतलब जैसे टाइम लाइब्रेरी में स्लिप नाम का एक फंक्शन है, वैसे ही रैंडम लाइब्रेरी में एक रैंड इंट नाम का फंक्शन है। इसकी डिटेलिंग हम धीरे-धीरे समझने ही वाले हैं, अभी इतना ज़्यादा, अ, मत सोचिए, बस इतना समझ लीजिए कि ये फंक्शन हम यूज़ कैसे कर रहे हैं। चलिए यहाँ पे एक रेंज दे दीजिए वन कॉमा टेन। इसका मतलब क्या है कि 1 से 10 के बीच में कोई भी एक नंबर आपको रैंडमली मिल जाएगा। ट्राई करते हैं, print random number is comma A.
और ये डिले को एक सेकंड कर देते हैं। मैंने प्रोग्राम को रन कर दिया, पहला रैंडम नंबर मिल गया हमें थ्री, ओके थ्री। फिर से रन करते हैं, हमें मिल गया फोर। फिर से रन करते हैं, हमें मिल गया फिर से थ्री। रन करते जाइए, टू, एट। अब इस डिले को थोड़ा और कम कर देते हैं ताकि हमें थोड़ा जल्दी जल्दी रिजल्ट दिखे। ज़रूरत है नहीं, हमने इसके सिर्फ ट्रायल किया है। छः, तीन, पाँच, तीन, दस, नौ, सारे ही नंबर आपको रैंडमली इसमें से मिलते हुए दिखाई देंगे। अब जाहिर सी बात है आपको ये सवाल आने ही वाला है कि ये हम क्यों कर रहे हैं, I mean why, what is the need of random number. बताता हूं मैं आपको। अब मान लीजिए आपको कंप्यूटर से कोई चॉइस लेना है, ठीक है, कंप्यूटर से कोई चॉइस लेना है और आप चाहते हो कि कोई प्री डिटरमाइंड चॉइस ना रहे, उस वक्त आपको रैंडम नंबर जनरेटर की जरूरत पड़ती है। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल ही दे देता हूं और ये एग्जाम्पल हम पाइथन प्रोग्राम में करने की कोशिश करेंगे। पहले मैं ये आपको बताता हूं ताकि आप इसे समझ पाओ। आपने रॉक पेपर सीजर्स गेम के बारे में सुना है और स्टोन पेपर सीजर? एक्चुअली मैंने भी नहीं सुना था हमारे बचपन में, बट बच्चे खेलते थे, मेरा बच्चा और मेरी बच्ची खेलते हुए मैंने देखा है, तो इसलिए मुझे पता चला इस गेम के बारे में। It's an interesting game. दो लोगों के बीच में अगर कोई गेम खेलना होता है तो वो बहुत कॉमनली रॉक पेपर और सीजर्स खेलते हैं। अब ये गेम क्या होता है मैं एकदम शॉर्ट में आपको समझाता हूँ। तीन तरह के सिंबल्स हैं, अ पंच और दिस फिस्ट, या एक बंद मुट्ठी होती है रॉक, खुला पंजा ये होता है पेपर, और ये होता है scissor, just a symbol like this, ये होता है सीजर। दो लोग जब एक दूसरे के साथ खेलते हैं तो उन्हें बस रॉक पेपर सीजर कह के कोई भी एक सिंबल डिस्प्ले करना है, ठीक है। अगर एक प्लेयर डिस्प्ले करता है पेपर, दूसरा प्लेयर भी डिस्प्ले करता है पेपर, यानी कि क्या हो गया, टाई। अगर एक पेपर डिस्प्ले कर, प्लेयर डिस्प्ले करता है पेपर, दूसरा डिस्प्ले करता है सीजर, तो सीजर से पेपर कट जाएगा, ये प्लेयर जीत गया। I repeat, paper scissor, scissor जीत गई। स्टोन सीजर, स्टोन ने सीजर को फोड़ दिया, स्टोन जीत गया। पेपर स्टोन, पेपर में स्टोन को पकड़ लिया, उठा के फेंक दिया। इस तरह से ये बहुत ही सिंपल सा गेम है। मैं यहां पे लिख देता हूं कि ये गेम क्या है, ठीक है, ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। So rock wins over scissor, मतलब रॉक सीजर के ऊपर जीतता है। Paper wins over rock and scissors win over paper.
अब अल्टीमेट सी बात है, ये गेम है, इस गेम में तीन चॉइसेस है। एक होगा मान लीजिए रॉक, एक नंबर असाइन कर दीजिए, उसे कह दीजिए रॉक। दो नंबर असाइन कर दीजिए, उसे कहिए पेपर, और तीन नंबर असाइन कर दीजिए, इसे कहिए सिजर्स। अब गेम ऐसा है कि आपको यूजर से इनमें से एक नंबर लेना है और कंप्यूटर से भी इनमें से एक नंबर लेना है। अब कंप्यूटर से आप प्री डिटरमाइंड तरीके से एक दो तीन लोगे तो ठीक से गेम नहीं होगा। जैसे आप एक रैंडम चॉइस देने वाले हो वन टू थ्री में से, वैसे कंप्यूटर से भी एक रैंडम चॉइस आनी चाहिए और वो रैंडम चॉइस हम लेंगे इस रैंडम इंटीजर नाम के फंक्शन से। अब ये है आपका टास्क। आपको क्या करना है, यूजर से इन तीन में से एक नंबर लेना है, देन उसके बाद accept one of these three numbers from computer. ये करने के लिए आप क्या करोगे, इस तरह से आप फंक्शन लिखोगे, बट यहां पे क्या लिख दोगे, आपको तीन में से एक चाहिए तो एक से तीन के बीच में एक आपको नंबर चाहिए, तो ये आप लिख दोगे। और उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप सीधा सीधा लगाओगे if loops to determine winner और टाई। ये है आपका प्रोग्राम, ये आपको अभी ट्राई करना है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रॉक पेपर सीजर हम किस तरह से लिख सकते हैं। अभी के लिए मैं चाहूंगा कि आप थोड़ा सा इस पे सोचिए और प्रोग्राम करने की कोशिश कीजिए। Thank you for watching this video.